पर्मैन प्लेजबाल तुम्हें ले लिया अच्छा ये बात है अब दीखना मैं क्या करता हूं मामी मामी पता है मिट्सुओ ने अभी तक अपना होमवक नहीं किया है पता नहीं ये कब सुधरेगा मैं इसे कैसे समझा ये तो बात बुरा हुआ है तुम तो बड़ी चुगल खोर हो कुछ करना पड़ीगा देखो अब मेरा हुमवक तुम करोगे समझे लेकिन ये तुम खोदी क्यों नहीं कर लेते हुच्छे ज़्यादा बैस मत करो रास्ता बिलकुल साफ है मामी मामी मिच्चुओ अभी अभी बाहर गया क्या सच कह रही हो मैंने उसे अभी जाते में देखा देखो वो तो यही पर है क्या बात है मामी क्या हुआ कुछ नहीं तुमने जूट क्यों बोलागा इंको तो समझ कैना अगर आज तुम लोग हार गए तो इस जगा पर हमेशा के लिए हमारा कभजा हो जाएगा हाँ हाँ हम भी तुम्हें हरा कर ही दम लेंगे बिल्कुल ठीक हाँ जब मैं तुम्हारे साथ हो तो जीत पकी कितना अच्छा मजाग है दो स्ट्रेक एक बोल आउट हाँ यह तो आउट हो गया मैं तो बस प्रेक्टिस कर रहा था देख रहे दोस्तो इस बार मैं कोई गलती नहीं करूँगा अरे फिर से चुक्या मैं भी पेसबॉल खेलना चाहता हूँ मिट्सू तुम्हें क्या हुआ मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है क्या है पेट में दर्द है गंको जल्दी से अंब्यूलन्स बुलाओ नहीं नहीं अंब्यूलन्स बुलाने के कोई जरूत नहीं बस थोड़ा आराम कर लेता हूँ तुम सच कह रहे हो ना हमी बस तीन रन और चाहिए इस बार तुम्हें कर के दिखाऊंगा तो तुम फिर से आ गए अब तो तुम जरूर हारने वाले हो एक बात याद रखना आज के बाद तुम लोग यहां दिखना भी मत मिच्सो नातक मत करो कोशिश करो कि एक दो रन मिल जाएं अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ मिच्सो क्या तुम घर चा रहे हो मैं जाकर पर्मान को ले आता हूँ पर्मान यह तुम क्या कह रहे हो क्या तुम उसे ला सकते हो अब दिखाता हूँ इन्हें अपना कमाल ए यह सब क्या हो रहा जल्दी सबैटिंग शुरू करो लो आ गया पर्मान तुम्हारी मदर्का में अरे वाय यह तो सच मुझ आ गया मैं आ गया अब खेल चुरू करो अब पैटिंगरी के बारी मेरी है कौन है यह पता नहीं होगा कोई अनारी हमें उससे क्या मज़ा चखाता हूँ उसने तो कमाल कर दिया पूबी तुमें सबसे दूरी रहो क्या तुम भी खेलना चाहते हो चलो ठीक है मुझे ध्यान से देखो मैं कैसे खेलता हूँ यह ऐसे ऐसे और ऐसे पहले इसे सीखना बहुत जरूरी है यह तो पक्का खेलाड़ी लगता है हमें ध्यान से खेलना होगा क्या बात है पर्मैन क्या बात है पर्मैन ओ गया यह तो बड़ा असान है हमें किसी भी तरह उन्हें रन बनाने से रोकना होगा समझ गये दोस्तों तुम कौनसे जगा लेना चाहते हो पर्मैन मैं तो कहता हूँ अगर मैं बॉल फैकू तो कैसा रहेगा ठीक है लेकिन पहले एक दो बार प्राक्टिस कर लो ठीक है तो अब तुम शुरू कर सकते हो शुरू करो यह मैने बॉल फैकी क्या बॉल थी यह क्या मेरे हाथ को क्या हुआ माफ करना मुझे थोड़ा धीरे फैकना चाहिए था क्या तुम क्याच करना चाहते हो ठीक है जैसे मैं कहता हो वैसा करो सभच जाओ क्योंकि अब हम दोनों खेलेंगे तयार हो जाओ तुम लोगों के लिए तो हम दोनों ही काफी है स्ट्राइक वान स्ट्राइक टू अब तो हद हो गई बैट को लगने दो फिर देखता हूँ अच्छा तो यह कैसे रहेगी स्ट्राइक प्री यह आउट एकी एकी अच्छा तो यह बात है इस बार मेरा कमाल देखो यह आउट सिर्फ बेजबॉली नहीं मैं तुम्हे दिखाता हो कि सुपर स्लो बॉल कैसे फैंके जाती है हाँ अच्छा तो यह बात है ठीक है पॉम्हें पॉम्हें जल्दी करो अच्छा पॉम्हें अरे नहीं मैंने कुछ ज़्यादा इदम लगा दिया अरे नहीं उसने तीसरा रन भी ले लिया है जल्दी करो पॉम्हें इसे यह आँसे तो नहीं भैग सकता कोई बात नहीं किस फहात थे आहाँ है अब हांता जयागाभ पर हमेचा के लिए खेल शकते हैं हाह शुक्रिया पॉम्हें ये सब तुम्हारी वज़े से हो गया tightly नहीं है और तुम्हें यहां लाने के लिए मुझे मिच्ज़ का भी शुक्रिया अदा करना है ने ने इसकी कोई जरूत नहीं है जब मैं उसे मिलूँगा तो उसे तुम सब की तरफ से शुक्रिया कर दूँगा अब मैं चलता हूँ, बाइ-बाइ, दिए-दिया! होमबग में क्या? तुमने होमबग क्योनी क्या उठो? तुम तो हमेशा सोते राते हो मिजफो, यहां यहां? मिजफो तुम्हे तो आराम करना था ना? याद है ना तुमहे पेट दर्द है? क्या मेरे पेट में दर्द है? नहीं-नहीं, मुझे तो हमबग करना है जब तक तक तुम ठीक नहीं हो जाते है, बिस्तर से हिलन भी मत समझे लेकिन इस रोबोट ने तो मुझे बुरी तरह फसा दिया पता नहीं तत क्या होगा जब टीचर को पता चलेगा कि मैंने होपड नहीं किया